जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 9 अगस्त और 10 अगस्त 2022 के तुला राशिफल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, नक्षत्र क्या होंगे, योग क्या बनेंगे, किस तरह के परिवर्तन आपको अपनी दिनचर्या में देखने को मिलेंगे, जानेंगे सब कुछ विस्तार से आपके जीवन से जुड़े हर एक क्षेत्र के बारे में, शिक्षा, स्वास्थ्य, करियर, नौकरी, दुकान, हर एक चीज़ के बारे में बात करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहती हैं। तो चलिए इन दो दिनों के तिथि, नक्षत्र और योग के बारे में जान लेते हैं। 9 अगस्त का दिन मंगलवार का दिन है। सावन माह का आखिरी मंगलवार, जिस दिन मंगला गौरी का व्रत किया जाता है। ये आखिरी मंगला गौरी व्रत है। द्वादशी तिथि रहेगी इस दिन और मूल नक्षत्र रहेगा। विष्कुंभ नाम का योग बना हुआ है जो एक उत्तम योग है। चंद्रमा गुरु की राशि धनु राशि में है, सूर्य कर्क राशि आश्लेषा नक्षत्र में। इस दिन अभिजीत मुहूर्त है दोपहर 12 बजे से बारह बजकर तिरपन मिनट तक। अब 10 अगस्त का दिन, तो ये बुधवार का दिन है। शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि है। पूर्व साढ़ा नक्षत्र रहेगा सुबह नौ चालीस तक, उसके बाद उत्तर साढ़ा नक्षत्र लग जाएगा। प्रीति नाम का योग बना हुआ है। चंद्रमा धनु राशि में है और सूर्य कर्क राशि अश्लेषा नक्षत्र में। अभिजीत मुहूर्त इस दिन कुछ नहीं है, लेकिन इस दिन रवि योग बना हुआ है अगले दिन सुबह तक। तो ये तो हो गई हमारी ग्रहों की स्थिति। बाकी जो 10 अगस्त का दिन है, इस दिन मंगल का राशि परिवर्तन भी होगा। मंगल जो कि अभी अपनी राशि मेष राशि में राहु के साथ थे, अंगारक योग बना रहे थे, तो इस दिन मंगल वृषभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे। अंगारक योग खत्म होगा और जो स्थितियां हैं वो बड़ी अच्छे से निर्मित होनी शुरू हो जाएंगी मंगल की कृपा से। तो चलिए अब इन्हीं ग्रहों की स्थिति के आधार पर हम जानेंगे ये जो दो दिन है ना, ये आपके लिए किस तरह के परिवर्तन आपकी दिनचर्या में लेकर आए हैं। तो पहले हम 9 अगस्त के बारे में जानेंगे। 9 अगस्त का दिन आपके लिए कैसा रहेगा। एक, इस दिन आप कोशिश करें कि अपने बच्चों के साथ अधिक समय बिताएं। अगर आप विवाहित हैं, आपके बच्चे हैं, तो उनके साथ वक्त थोड़ा ज़्यादा बिताएं, उनकी मुस्कुराहट पर ध्यान दें। कुछ ही तरह की, किसी भी तरह की कोई भी परेशानियां चल रही हैं तो उनको ख़त्म करने का प्रयास करें। अपने जीवन साथी के साथ मिलकर आज भविष्य के लिए कोई बड़ी अच्छी योजना पर आप काम कर सकते हैं और उम्मीद है कि ये जो योजना होगी आपकी, ये सफल भी होने वाली है। घर परिवार में कुछ मेहमान आ सकते हैं। अपने बर्ताव को अच्छा रखें, अपने मेहमानों के साथ बर्ताव अच्छा रखेंगे तो अच्छा रहेगा। और प्रेम संबंध के मामले में दिन बहुत अच्छा है। वैवाहिक जीवन भी उत्तम बना हुआ है। धन संपत्ति को लेकर अगर हम बात करें तो धन संपत्ति के मामले में आज क्या बात है, धन आने के प्रबल चांसेस हैं, धन लाभ के बड़े अच्छे योग हैं, फंसा हुआ पैसा मिल सकता है और व्यवसाय करने वाले लोगों के लिए भी आज बहुत उत्तम दिन रहेगा। कुछ अनुभवी लोगों से जुड़कर आप कुछ नया जानने की कोशिश करेंगे। यात्रा के क्षेत्र से जुड़े लोगों के लिए, शिक्षा के क्षेत्र से जुड़े लोगों के लिए आज ज़बरदस्त धन लाभ के योग बने हुए हैं। अगर आपका कोई इंस्टीट्यूट है, आप किसी तरह के शिक्षा के कोई कार्य करते हैं तो ये दिन आपके लिए बहुत उत्तम रहने वाला है। आज जायदाद से संबंधित मामलों में बड़ी चतुराई दिखाएंगे आप और चतुराई से उनको निपटाने की कोशिश भी करेंगे। संपत्ति निवेश हो गया, वो आपको शायद उतना ज़्यादा लाभ अभी ना दिला पाए, लेकिन आप उसको होल्ड करके रखेंगे तो वो ज़्यादा अच्छा बेनिफिट देने वाला रहेगा। नौकरी में बढ़ने के उचित अवसर आपको मिलेंगे। आप अपने वरिष्ठों के साथ व्यवहार कुशल रहें। महत्वपूर्ण लोग आज आप, महत्वपूर्ण लोगों से आज आपकी मुलाकात हो सकती है। आप अपने जीवन के हर एक दायित्व को पूरा करते हुए चलेंगे। आपके पिता की सलाह कुछ जादू भी बखेर सकती है। धार्मिक दान भी आपके लिए अच्छा रहेगा और किसी तरह का अगर आलस की वजह से आप अपने काम को कल पर टाल रहे हैं तो ध्यान रखें, आलस को त्यागें, वरना नाराज़गी सहनी पड़ सकती है अपने ऑफिस में अपने बॉस की। बाकी हम अगर देखिए आपकी पारिवारिक जीवन, आपके कार्यक्षेत्र की, आपके वित्तीय स्थिति की अगर बात करें तो यहाँ स्थितियाँ बेहद अच्छी बनी हुई हैं। वित्तीय तौर पर आप बड़े सफल दिखाई दे रहे हैं। आज आप अपने उच्च अधिकारियों को भी खुश करने की पूरी कोशिश करेंगे और अगर आपके मन में पदोन्नति पाने की इच्छा है तो आपको ज़्यादा अच्छा प्रभाव अपने बॉस पर छोड़ना चाहिए। उन्हें खुश करने में कोई कमी नहीं छोड़नी चाहिए। ऐसा करेंगे तो अच्छा रहेगा। जल्दी ही उनकी नज़र में आप आ सकते हैं, जिसका बहुत ही ज़्यादा उचित लाभ भी आपको देखने को मिलेगा। तो इन चीज़ों पर थोड़ा सा ध्यान ज़रूर दें। व्यवसाय से जुड़े लोग जो हैं उनको सब कुछ अपनी मनचाही चीज़ उनको मिलने वाली, सब कुछ उनकी मर्जी से होने वाला है। तो देखा जाए तो ये दिन जो है आपके लिए अच्छा है। बाकी मंगलवार का दिन है, ये मंगला गौरी व्रत है। प्रेम जीवन में, वैवाहिक जीवन में किसी तरह की कोई प्रॉब्लम चल रही है तो इस दिन माँ पार्वती की आराधना करें, माँ पार्वती को सोलह श्रृंगार की चीज़ें भेंट करें, अर्पित करें, तो उनकी इच्छा से आपकी जो चीज़ें हैं वो बड़ी जल्दी ही नॉर्मल हो जाएंगी। अब हम बात करेंगे 10 अगस्त के बारे में। 10 अगस्त का दिन आपके लिए कैसा रहेगा? सबसे पहली चीज़ तो इस दिन मंगल का राशि परिवर्तन है, जो काफ़ी अहम है, क्योंकि अंगारक योग खत्म हुआ है और मंगल का ये राशि परिवर्तन आपके लिए कई तरह के अच्छे बदलाव भी लेकर आया है। अंगारक योग खत्म होने से आपके लिए स्थितियां जो हैं वो ठीक होने वाली हैं। धनु राशि के चंद्रमा हैं, तो इस दिन आप एक तो अपने पारिवारिक कार्यों में थोड़ा व्यस्त रह सकते हैं, इनकम आपकी अच्छी रहेगी, आपका व्यवहार बेहद सकारात्मक रहेगा, जिससे लोग प्रभावित भी होंगे। थोड़ा व्यस्त रहेंगे और सक्रिय भी रहेंगे। कुछ लोगों से मुलाकात का योग भी है और रोमांटिक ज़िंदगी में बदलाव भी मुमकिन दिख रहे हैं। लोग आपको आपके बढ़िया काम की वजह से आज पहचान देंगे, कार्यक्षेत्र में पहचानेंगे, कार्यक्षेत्र में प्रशंसा भी हो सकती है। किसी मनोरंजन स्थल या पर्यटक स्थल पर जान जाने का योग भी है और वहाँ जाकर मन प्रसन्न भी रहेगा। समाज से जुड़े लोगों के लिए मान सम्मान प्राप्ति का योग है और सामाजिक कुछ कामों में भी ज़्यादा बिजी रह सकते हैं। आपका साथी की वजह से आज आपके जीवन में कुछ अच्छी खुशियाँ आने वाली हैं। अगर आप अविवाहित हैं, विवाह की बातें आगे बढ़ सकती हैं। परिवार में कुछ विवाह की बातें ज़्यादा आज जोर पकड़ सकती हैं। हो सकता है विवाह की डेट भी फाइनल हो जाए। तो कुल मिलाकर ये जो दिन है ना, कई तरह के अच्छे बदलाव लेकर आया है, बड़े बदलाव लेकर आया है, जो आपके लिए उत्तम रहेंगे। आयात निर्यात के क्षेत्र से जुड़े हैं, इस तरह के व्यवसाय में हैं, तो आज का दिन उनके लिए अच्छा है। आज आपको कई तरह से लाभ होने का योग है। आपके संपर्क भी मजबूत होंगे और अच्छे संपर्कों से अच्छे लाभ की उम्मीदें आपके लिए बन रही हैं। तो इस शुभ समय का आपको ज़रूर मज़ा लेना चाहिए। विदेश से जुड़े हुए कोई कार्य करते हैं किसी भी तरह से, तो वहाँ से भी लाभ मिलने के योग हैं। विदेश से किसी अच्छे समाचार की प्रतीक्षा कर रहे हैं, किसी आपने अप्लाई किया था जॉब के लिए, जाने के लिए, किसी भी तरह से, तो वहाँ से भी अच्छे खुशखबरी मिलने का योग बना हुआ है। तो बस अपने आप को इसी तरह से सकारात्मक बनाए रखें, सितारे आपके पक्ष में रहेंगे। सकारात्मक विचार और सकारात्मक सोच बहुत सी चीज़ों को आसान कर देती है और इस चीज़ का बेनिफिट आपको देखने को मिलता है। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, ताकि ज़्यादा लोगों तक ये पहुँच सके।